Welcome back all YouTubers. दोस्तों, अगर आप अपनी वीडियोस में, YouTube की वीडियोस में क्रिएटिव कॉमन की वीडियोस को यूज करने का सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। प्लीज इसको जरूर देखें, क्योंकि ऐसे मुझे डेली कमेंट्स आते हैं कि उन्होंने क्रिएटिव कॉमन की वीडियोस को यूज किया, स्टिल उनके ऊपर स्ट्राइक्स आई। ये देखिए मुझे कितने कमेंट्स आए कि उनके दो चैनल सस्पेंड हो गए due to creative common video. उसके बाद क्रिएटिव कॉमन वीडियोस के कारण उन्होंने वीडियो एडिटर के थ्रू भी यूज किया, लेकिन स्टिल COPYRIGHT STRIKE आ रही है। तो अगर आपको भी COPYRIGHT STRIKE आती है क्रिएटिव कॉमन की वीडियोस के ऊपर, तो प्लीज इस वीडियो को देखिए। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको एक चीज बता दूं, हर कोई बंदा शॉर्टकट चाहता है पैसा कमाने के लिए, जिससे जल्दी पैसा बन जाए और काम भी ना करना पड़े। और YouTube के ऊपर अगर आप शॉर्टकट वे या काम ना करना पड़े ऐसा वे चाहते हैं, तो वो है क्रिएटिव कॉमन वीडियोस को अपने चैनल में आप अपलोड कर सकते हैं। YouTube का क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस यही कहता है कि आप किसी भी वीडियो को रीयूज कर सकते हैं, लेकिन वो वीडियो उस चैनल के अंदर होनी चाहिए जिस चैनल की अपनी वीडियो है। ये नहीं कि जैसे अगर आप मेरी वीडियो यूज करना चाहते हैं YTAdvise की, तो वो वीडियो अगर मैंने उसको सीसी में रख रखा है तो ही आप उसको यूज कीजिए, अगर मैंने उस वीडियो को क्रिएटिव कॉमन में रखा है। गलती कहां होती है, जब मेरी वीडियो को कोई एक अलग बंदा डाउनलोड करके अपने चैनल में डाल देगा और आप उस बंदे के चैनल से मेरी वीडियो को यूज करेंगे, तो उन केसेस में प्रॉब्लम आती है। मैं आपको एग्जांपल के लिए दिखा देता हूं। यहां पर देखिए, जैसे कि अगर आप चाहते हैं हनी सिंह का कोई सॉन्ग अपने वीडियो में लगाना, कहीं भी लगाना, तो आप सोचेंगे कि मैं क्रिएटिव कॉमन सॉन्ग ढूंढूं हनी सिंह का। आपने सर्च इंजन में सर्च किया, फिल्टर्स में जाकर आपने क्रिएटिव कॉमन्स लगाया। अब क्रिएटिव कॉमन लगाने पर आपको यहां पहले दूसरे नंबर पर देखिए एक वीर दा सरूर, और पहले नंबर पर आया यो यो हनी सिंह एक मैशअप। और ये जो मैशअप है ये आप देखिए ये डाला हुआ है। पहले आपको ध्यान क्या देना है कि वो किस चैनल में है। ये जो मैशअप है ये है new funny videos and song, दस हजार सब्सक्राइबर्स। ये कोई ऐसा पर्सन है जिसने अपने चैनल के अंदर दो तीन वीडियोस इधर उधर से उठाई, उनका मैशअप बनाया और अपने चैनल में डाल दिया। अब ये प्रॉपर्टी किसी और की है, ये प्रॉपर्टी हनी सिंह की है या उस पर्टिकुलर कंपनी की है जिसने ये सॉन्ग्स को रिकॉर्ड किया, ना कि new funny video and songs इस चैनल की। अब आप क्या करेंगे, आपको पता है, ये नीचे देखिए एंड में यहां पर लिखा है क्रिएटिव कॉमन रीयूज अलाउड। अब गलती यहीं पर होती है, हम क्या करते हैं, ये वीडियो को हम अपने चैनल में यूज कर लेते हैं। अब इसके अंदर ये जो हनी सिंह का सॉन्ग है, ये सॉन्ग अंग्रेजी बीट है, अंग्रेजी बीट सॉन्ग है एरोज नाउ कंपनी का, एरोज नाउ कंपनी।
इरोज नाउ. अब इरोज नाउ जो है उसको आप सर्च कर सकते हैं, सोशल ब्लेड के ऊपर आप सर्च कीजिए, यहां पर नीचे आपको दिखेगा नेटवर्क और क्लेम बाय, ठीक है, क्लेम्ड बाय इरोज इंटरटेनमेंट। और अगर आप ये हनी सिंह की ये वाली वीडियोस, चाहे वो न्यू फनी वीडियो सॉन्ग्स इस चैनल की के अंदर डली हुई है, इसको अगर आप चाहे वीडियो एडिटर के थ्रू भी यूज करते हैं तो आपको ये जो इरोज नाउ है जिसका नेटवर्क है इरोज एंटरटेनमेंट, ये आपको COPYRIGHT STRIKE भेजेगा। तो यहां प्रॉब्लम आती है दोस्तों, जब हम क्रिएटिव कॉमन की वीडियोस को यूज करते हैं तो हमें यह देखना पड़ेगा कि वो वीडियो किसी एक रियल जो वीडियो है वो किस चैनल में है। अगर तो इरोज नाउ ये जो चैनल है ये अपने चैनल की वीडियोस में से कोई भी वीडियो आपको अलाउ करेगा जहां पे सीसी लिखा है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको यूज कर सकते हैं। अब मैं क्या करूं, जैसे यहां पर लिखा है बदलापुर मूवी, अब मैं इसको बदलापुर मूवी को डाउनलोड करूं और अपने चैनल में डाल डाल दूं और लिख दूं क्रिएटिव कॉमन। अब आप क्या करेंगे, मेरे चैनल से उसको वीडियो एडिटर के थ्रू यूज कर लेंगे। अब इसमें क्या होगा, इरोज नाउ आपको एक COPYRIGHT STRIKE भेजेगा। तो यहां पर प्रॉब्लम आती है। प्लीज आप इस चीज का जरूर ध्यान रखें कि अगर आपको कोई ऐसी क्रिएटिव कॉमन की वीडियो यूज करनी है तो बहुत केयरफुली आपको पहले यह देखना पड़ेगा वो वीडियो कौन से चैनल के अंदर है, क्या वो रियली में क्रिएटिव कॉमन की वीडियो है। अगर तो है तो ही उसको यूज करें, नहीं तो क्रिएटिव कॉमन के तरीके को यूज करना मेरे अकॉर्डिंगली तो कम ही यूज करें। आप अपनी खुद की वीडियोस बनाइए और आपका अपना खुद का चैनल बनाइए। तो मेरा जस्ट इसमें आपको समझाने का यही मोटिव था कि जैसे ये हनी सिंह के सॉन्ग्स में से कितनी 6200 फिल्टर्स निकल आए, यहाँ पर ऐसी सॉन्ग्स भी होंगे हनी सिंह के जो किसी सॉन्ग किसी चैनल्स ने कहीं ना कहीं से डाउनलोड करके अपने चैनल में डाल दिए, और अगर आप इनको यूज करते हैं तो आपको फॉर श्योर स्ट्राइक आएगी ही आएगी। तो इसलिए हाँ, जिनको स्ट्राइक नहीं आती वो लोग बच जाते हैं, क्योंकि यहां पर ढेरों वीडियोस हैं जिनके ऊपर फ्लैग रेज हो जाते हैं, जिनके बारे में पता चल जाता है तो उनको स्ट्राइक आ जाती है। जिनको नहीं आई ये मत समझिए कि उनको नहीं आएगी, कभी ना कभी उनको भी आ सकती है। तो प्लीज इस तरह से अगर आपको क्रिएटिव कॉमन वीडियोस यूज करनी है तो थोड़ा इस तरीके से आप कर सकते हैं। मेरा जस्ट बताने का यही मोटिव था, क्योंकि मुझे एक ऐसा भी कमेंट आया था, उन्होंने कहा कि उन मेरी वजह से उनका चैनल बंद हो गया क्योंकि मैंने कहा था कि आप क्रिएटिव कॉमन यूज करो। क्रिएटिव कॉमन यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको देखना पड़ेगा वो वीडियो किस चैनल के अंदर है। अगर तो रियल चैनल में है, अगर मैंने अपनी किसी वीडियो को सीसी में रखा है तो आप यूज करिए, लेकिन अगर किसी और चैनल में मेरी वीडियो पड़ी है उसको अगर रीयूज अलाउड लिखा है और आप यूज करते हैं तो आपको स्ट्राइक आ जाएगी। तो ये चीजें होती हैं जिनका हमें ध्यान रखना होता है। बाकी अगर कोई भी आपके सुजेशंस हैं और आपकी प्रॉब्लम्स हैं तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्सेस में ज़रूर लिखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया, और ये दोनों वीडियोस ज़रूर देख लें। एक नई वीडियो के साथ नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। खुश रहें, बाय बाय।